अधार पैन लिंक के लिए 30 जून अंतीम तारीक पाथ साल में 15 बार बढ़ी डेडलाइन अगर आप नहीं चाहते कि आपका पैन कार्ड रद किया जाए रद हो जाए तो फिर आप जल्दी से जल्दी अपना अधार और पैन आपस में लिंक करा ले इस काम को पूरा करने के लि वही अगर बंद पैन कार्ड का इस्तेमाल आप किसी काम में करते हैं तो आपके उपर जुर्माने की कारवाई की जाएगी आधार पैन लिंक करने की लास्ट देट बीते 5 सालों में कई बार बढ़ाई जा चुकी है लेकिन इस बार ऐसा होने की संभावना कम नजर आ रही है मतलब काम आप तुरंट लिटाले 5 साल में ही लगतार डेट बढ़ती रही है जल से जल पैन कार्ड और अधार कार्ड को लिंक करा ले कोरोना के चलते लगतार ये डेडलाइन बढ़ रही थी इस बीच अब 30 जून के बाद आपको जुर्माना लगेगा अधार पैन कार्ड अगर आपस में लिंक नहीं किया गया तो आपका पैन कार्ड रध हो जाएगा